अक्सर हमें देखने में आता है कि कई लोग अपने जीवन में बहुती करूप से संपन्न होते हैं और वही पर कई सारे लोग अपना पूरा जीवन निर्धनता में बिता लेते हैं कई लोग अपने परिवार वो अपने आस पास के लोगों की खुशहाली के लिए काम करते हैं वही पर कुछ लोग अपना पूरा समय नाकरात्मत्ता वो दुखी होकर अपना जीवन जीते हैं इन सबी लोगों के सफल या सफल, खुशाल या दुखी होने के कई कारण हो सकते हैं इनका एक प्रबुक कारण है बिलीव सिस्टम, याने की माननेता है हमारा बिलीव सिस्टम हमारे विचारों और जीवन के प्रती दिश्टिकोंड को नियंतरित करता है और जीवन के प्रती द्रिष्टिकोंड से हमारा जीवन बनता है क्या आप समझ पा रहे हैं? चलिए इसे एक उधारन से समझते हैं कई लोगों की धन को लेकर यह मान्यता होती है कि धनी वेक्ति कभी सुखी नहीं रहता कि धन आ जाने पर वेक्ति घमंडी या अहंकारी हो जाता है आदी वही पर कई लोग धनी वेक्तियों का सम्मान करते हैं तथा धन को एक साकारात्मक शक्ती मानते हैं ऐसे में धन के प्रती साकारात्मक द्रिष्टिकोंड रखने वाला वेक्ति संपनता जरूर अरजित करता है इसलिए दोस्तों सदेव अपनी माननेताओं को जागरुता के साथ आगते रहें ताकि आपका पर जीवन सुख समर्दी और आनन के साथ आगे बढ़े